इसके नीचे रिखी में तो N हो जाएगा इसके नीचे लिखेंगे तो क्या एगा आएगा और इसके विचे लिखेंगे तो क्या है तो इसका मतलब ये लोगा जीए रहे तो ये वह मैशा आइमेशा और उने favorit म।ो बताएं अजए इस question का answer इनलम इरफ प्राइफ यह रिखने हैं इस question का answer 4 नहीं है इस question का answer डाइट होगा पते हैं क्यों हूं कि addition में यह खूस्ट Palitet नेगटिविक होज तो हम जोए कि मीनोब्स 1 यहले माइनस मकेश चुपिहई गाम for how many integral values of n 5n plus 23 divided by n minus 7 also n integral तो देखते हैं इसी concept पर सिखिट बेशन 5n plus 23 divided by n minus 7 also n integral तो पहले question में हमाई पास nthra denominator में अब कितना है n minus 7 है तो इस question को best way क्या हो सकता है देखो करने का सबसे पहले जो denominator में है उसको एक single variable माल लो तो n minus 1 को हम t let कर देखे है उससे होगा क्या n का value इतना आजाएगा t plus 7 और जहां जहां पर भी n loss को t plus 7 से replace कर दो वो वैसा ही question हो जाएगा जैसा हमने पहला question किया दा तो देखे क्या बन जाएगा ये 5 times t plus 7 plus 23 divided by कितना हो जाएगा t हो जाएगा now we can say that this is 5t plus 35 plus 23 it would be 58 divided by t also an integer ये integer बनना चाहिए अब आप कहेंगे इस को इस से divide करेंगे ये तो फाइवाइगा ये निशा इंटीजर आना चाहिए और जैसे हमने पहले पर देखा था बताओ ये इंटीजर कम आएगा well t should be a factor of 58 तो वो वेल्यूस क्या होगी तो बताओ को कितनी वेल्यूस दे सकते हैं एट वेल्यूस दे सकते हैं तो अगर t की एट वेल्यूस होगी इसमें एट वेल्यूस होगी तो इस question का पर answer क्या होगा वेल्यूस होगा और ये ही solution काना सरे ठीक है